नमस्कार आप देखेंगे टीवी 27 नियूस और मैं हूँ आपके साथ आर्या चत्रवेदी इसी के साथ पिया मोदी ने कहा कि विपक्ष के लड़ाई शक्ति के खिलाब है और उत्रपुदेश के लखनों में प्रमुख नेताओं के बीजेपी में शामल होने पर आप सभी पार्टी को मजबूत करेंगे और आप सभी प्रमुख नेताओं ने बीजेपी का दामन थामा है जिसको लेकर डिप्टेसियम बर्जेस पाठक ने कहा है कि सभी लोग बीजेपी को मजबूत करने की कुर्सस कर रहे है और यही वज़ा है कि जो सदस जो भी नेता पार्टी में शामल हो रहा है पार्टी उसे अपने परिवार के सदस ही रखेगे और चुनाव को लेकर लगातार तमाम करदावर नेता अलग अलग पार्टी के नेता बीजेपी का दामन थामते हुए नजर आ रहे हैं और इसी को लेकर उत्रपदेश के डिप्टे से एम बर्जेस पाठक ने कहा है कि जो भी नेता जो भी कारे करता अदग पार्टी से बीजेपी में शामल हो रहा है पार्टी भी बीजेपी भी उसे अपना परिवार का सदस्मान रही है और सबी लोग बीजेपी को मजबूत करने की कोशस कर रहे हैं चुनाव को लेकर तयारियां भी जारी है लगातर तमाम नेताओं का बीजेपी में शामल होने का सलसला जारी है और ऐसी कड़ी में तमाम नेताओं ने आज बीजेपी में शामल हुए हैं उनका बीजेपी का दामन थामा है जिसको लेकर डिप्टिसेम पाठोक ने कहा है कि सभी लोग बीजेपी को मजबूत करने की कोशस कर रहे हैं और बीजेपी भी सभी सदस्यों को अपना परिवारिक यानि कि परिवार का सदस्मान कर चलती है चुनाओ की लोग के तयारियां जो रोशोरोस पर हैं तमाम पार्टि के नेता तमाम दल के नेता बीजेपी में लगाता सामिल हो रहे हैं ये सलसला लगाता अरचारी है और आज इसी कड़ी में तमाम कदावर नेताओं ने परिवार का सदस्मान कर चल रही है और यही वज़ा है कि लगातार बीजेपी पार्थी मजबूत होती जा रही है यह बाते बिचेश पार्थक यानिक यह उत्रपदेश रेप्टियसेम उनके तरफ से कही गई है तो आपको बता दे कि एक तरफ चुनावों की तैयारिया है ज उनके तरफ से कहा गया है कि लगातार बीजेपी को मजबूत करने की कुर्स की जा रही है और जो भी नेता बीजेपी में आ रहा है उसका स्वागत है उसको परिवार के सदस के तरह रखा जाएगा हसमाजवादी पाज़ी के नेतार राम सुधाकर यादव ने मुक्तार अंसारी के समर्थन में सपा कार्याले में पोस्टर लगाए है और इन पोस्टर के जरिये राम सिदाकर यादव ने मुक्तार अंसारी की मौत के बाद एद ना मनाने की अपील करते हुए मुसल्मानों से एद के दिन एद गापन मौन रखने की भी अपील किया सपा कार्याले में मुक्तार अंसारी के समर्तन में लगाएगे पोस्टर सोशल मीडिया पर वारेल हो रहे हैं और केंद्रिय मंत्री डॉक्टर महन पांट्री ने कॉंग्रेस के गोशना पत पर बयान ज़ारी करते हुए कहा कि आज मोती यूग में सारे गरीबों को उनका हक मिल रहा है देश के नवजवानों को सभी बड़े बुज़र्गों का उनका हक मिल रहा है कॉंग्रेस जिसने भी देश में आपातकाल लगाने के लिए आज तक आपातकाल के लिए कभी खेट नहीं व्यक्ति क्या श्रमा नहीं मांगी उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस का गोशना पत्र कोरी बक्वास है और वहीं उन्होंने राखूल गांदी के बयान की इंडिया गठवन्न सम्विधान बचाने की लड़ाई लड़ रहा है और अब पर तंच कस्ते हुए कहा कि पीम नरेंद मोदी सम्विधान के अनुसार ही चुनी हुई सरकार की अगवा है और सम्विधान के मर्यादाओं के ही दाइरे में आज नरेंद मोदी काम कर रहे हैं नहीं है कांग्रेश जिसने इस देश में आपातकाल लगाया और आज तक आपातकाल के लिए कभी खेदने के लिए और जहां मोखोटे के रूप में खड़के राज अध्यक्षा हैं पीछे से कोई और काम करता है उनका यह घोशना पत्र कोरी बखवास है जहासी में प्रिक्षियर पूरा करने के बार पुलिस विवाग को 173 रिक्रूट आर अक्षी जवान मिले हैं जवानों ने परेट की शांदार प्रस्तुती दी इस मौके पर डियाइची कलानी धी नैथानी और वैश्ट पुलिस अधिक्षक राजीर से सहित पुलिस के अन्य अधिकारी भी मौजूद रहें एडीजी ने 173 जवानों के उज्ज्वल भविश की कामना की है 173 कैड़ेट्स ने आज यहां से पास आउट किया है और यह 6 महिने की रिगरस ट्रेनिंग जो हमारी होती है पर आप देख रहे थे बहुती खुबसूरत परेड थी और यह दर्शाता है कि यह आने वाले समय के लिए बहुत सैयार होकर यहां से जा रहे है मैं उमीद भी करता हूँ और इश्वर से कामना भी करता हूँ यह जहां भी जाए बहुत सक्सेस्फल रहे है और यूपी पुलीस तो नाम बहुत गौरब है 173 कैड़ेट्स ने आज यहां से पास आउट किया है और यह राइवरेली में जमीनी विवाद में दवंगों ने लाची डंडों से पेट कर एक बुज़ूर की हत्या कर दी हत्या के बाद आरूपी मौके से फरार हो गया सूशना विलने पर पहुंची पुलिस ने श्रब को कबजी में लेकर पूस्त मातम के लिए भीज दिया है पुलिस ने मामला धर्जकर परार आरूपी की तलाश शूरू कर दी है और इस कबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे समवाद आता सिराज वैमत हमारे साथ जोट चुके सिराज एक बज़ूर के हत्या की गई है आरूपियों तक अभी तक पुलिस पहुच पाई है या नहीं और क्या उपाए पुलिस के तरब से किया जारे किस आधार पर आरूपियों के तलाश की जारी है सिराज तो आपको बता दे कि जमीनी विवाद को लेकर वज़ूर के हत्या की गई है और पुलिस अब पूरे मामले की जाराज पर ताल कर रहे हैं और आरूपियों की तलाश लगातार पुलिस कर रही दरशल बताया जारा है कि जमीनी विवाद हुआ था जमीनी विवाद को लेकर एक वज़ूर की बदमाशों ने दवंगों ने हत्या कर दी है और मौकिल से फरार हो गया, इस पूरे मामले की जानकाली जब पुलिस को दी गई, पुलिस मौके पर पहुची और बज़ूर के शब को पोस्ट बार्टम के लिए भीज दिया है, साथी पूरे मामले की जाच परताल शुरू कर दी है जहां से जिले के बरुवा सागर्थाना शेत्र में बीती रात कमपनी बाग के पास रस्ते सड़क किनारे रखे आदा दर्जन, गुम्टियों में अचानक भीशन आग लग गई, जुससे हड़कम मच गया, आधी रात को अचानक लगी आग की सूशना, पुलिस को दी गई, पुलिस प्रश्रासन से मदद के गौहार भी लगाई है। दरवाजी मरवाजी तार से बांद के पेटो डार के आग लगा दी, पता है किसने लगाई कुछ, अब देखो, कल तो हमा जगडा गोविन सिंग वाबा जी से हुआ, अच्छा, अब लेकर बता नहीं सकते के किस से होई, ठीक, पुलिस तो सुचना दिए, पुलिस आ गई थ अच्छन्दोले में बढ़ती गर्मी का असर दिखने लगा है, यहां के अली नगर थाना शेति के डईया गाउं में ट्रांसफार्मर में आग लगे और जलते हुए, ट्रांसफार्मर से चुंगाली निकलती रहे, जिसके बाद गाउंवालों ने ज्यसीबी के मदब से आग बुजाने के कोशस की और ट्रांसफार्मर में जलने से पूरे इलाके में बिजले गुल हो गए, जिसे लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और मैंपूरी में टीवी 27 निउस पचली ख़वर का असर देखने को मिला है कुरावली इंस्पेक्टर मोहर सिंको ने लंबित कर दिया गया है बता दे कि होली के दिन इंस्पेक्टर का एक औडियो वारल हुआ था जिसमें वो ग्राम परधान से 12 बोतल शराब मांग रहे थे और इसके बाद एस्पे विनोत कुमार ने एस्पे बेखात को इसके चानकारी सोपी थी और जाच के बाद एस्पे ने ये कारवाई किया है और इंस्पेक्टर मोहर सिंग को सस्पेंट कर दिया गया है तो आपको बता दे कि मैन पूरी में टीवी 27 नीउस की ख़बर का असर देखने को मिला है यहाँ पर एक इंस्पेक्टर मोहर सिंग को सस्पेंट किया गया है दरसल होली के समय में एक शराब मागने का प्रधान से शराब मागने का ओडियो वारल हुआ था जो ख़बर टीवी 27 नीउस पर प्रमुक्ता से दिखाई गई थी और अब उसका असर देखने को मिला है दरसल इंस्पेक्टर मोहर सिंग को सस्पेंट कर दिया गया है पहले पूरे मामने की जाज परताल की गई और उसके बाद कारवाई करते हुए इंस्पेक्टर मोहर सिंग को सस्पेंट कर दिया गया है और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे समवाद आता ब्रमेश हमारे साथ जुड़ चुके ब्रमेश क्या पूरा मामला था और इंस्पेक्टर को सस्पेंट किया गया टीवी 27 ने उसके खबर का बड़ा असर देखने को मिला मामला पूरा क्या था ब्रमेश जी आपको मैं बता दू यह कुराबली इस्पेक्टर थे मोहर सिंग और होली से दो दिन पूर उन्होंने कुराबली चेतर में दिराम पड़ता है ग्राम रसीवर जिसके प्रधान थे मैंने आदब उनसे एक कुछ दिन पेवले खोया लिया था और उसके बाद ही उन्होंने श लगातार TV 27 इस ख़वर पर नजार बनाए हुए था जिसके बाद आज बड़ी कारवाई देखने को मिली है वहीं SP ने चुना आयो को इसकी रिपोर्ड बेजी थी इसके बाद आज कारवाई करते हुए जो कुराबली इस्पेक्टर है मोर सिंग उनको सब्स्वेंट कर दिय कर दिया है उसके बाद बुलिस प्रशासन के तरफ से आगे क्या कुछ कारवाई की जाएगी ग्राम प्रधान से जो शराब मांगी गई थी क्या ग्राम प्रदान से भी पूस्ताच की गई है उनके खिलाब कोई कारवाई कुछ ऐसा कुछ जानकरी रमेश जी मेरी बात हुई थी ग्रापतार से उन्होंने बताया था कि उनको लगाता है तरता रहाता कि कहीं पुलिस उनके खिलाब जूटा मुकदमा ने लगते आज भी रड़े हुए है उनको यह लगता है कि उस तर लाइनी गाएगा और लाहिंग पूता मुकदमा ने लिखाई जाएगा बिल्कुल बहुत-बहुत धन्यवाद ब्रह्मेश तमम सरी जानकारी देने के लिए है और गोंडा में सरकारी जमीन पर आवयत कबजे के मामले में प्रशासर ने कारवाई किया है और अस मामले में का पार नगरपाली का जक्ष को ग्रफतार किया गया है। पार नगरपाली का जक्ष को ग्रफतार किया है। पार नगरपाली का जक्ष को ग्रफतार किया है। कुछ खुलासा हो पाया अभी तक सोनु। जिलास पताल भेजा गया वहां से हायर सेंटर आगरा के लिए रैफर कर दिया गया। सोनु। आधारों पर पुलिस जाच कर रही है। कैसे पता लगाए जाए सकेगा। कि कैसे युवति की गोली लगी कोई CCTV फुटेज कोई तस्वीरे क्या सामने आई है या नहीं। और किन आधारों पर पुलिस जाच कर पाएगी खुलासा कैसे हो पाएगा। सोनु। यही पुलिस के लिए पेचीदा सवाल है कि कुछ लड़की के परजनों ने युवति के परजनों ने जो प्रात्रम पत्र पुलिस को दिया है। उन्हें किसी का उसमें नाम नहीं लिखा है। और उसके बाद घर में मौझूद 90,000 रुपे और जेवर चोरी करके फरार हो गया। इस बात की शिकायत महिलाने पुलिस अदिक्षों के कार्याले में जौकर लिखित में शिकायत दियों और आरुपी के खलाब कड़ी कारवाई करने की मांग की है। जाच चल रही है। जाच में जैसा भी आएगा तो इस इसाफ से कारवाई की जाएगी। तो इस अदिक्षों कारवाई की जाएगी। एक साल सने मुन्ना मॉलवी कर्म प्रवाँ उहां पनी माता जी का लग जाए रहा है। जाड फूंक करहें। तो जाड फूंक करहें तो जाड फूंक करहें। तो जाँ माता जी लग गए रही गहीं लया हो जाए। तो कोई पानी ले पठाई दे रहा हैं तो हमरे संग सारी रिक संबन बनाई ने। और उत्रपदेश के मैनपूरी में ट्रेक्टर टॉली में हुई जूरदार भिरंत के चलते दो लोगों के मौत के खबर सामने आ रही है। जानकारी के मताविक दोनों मरतक भोगाओं शेत्र के ग्राम मलपूर के रहने वाले बताय च्वारें गड़ना के सूचना पर पहुंची पुलिस ने शबो को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भीज दिया है और पूरा मामला बिचवा शेत्र के खिरिया जीटी र तो नमारे गाउं से अलु का टेक्टर लेके जा रहे थे और वो जीटी रोड पे पीछे से ट्रग ने टक्कर मारदी है प्राम मलपूर से जा रहे तो कुराबली मंडी के लिए यह वा है खिरिया के पास में हुआ है प्रावली मंडी से थोड़ा पहले हुआ है घीटी और एक लड़के का नाम राजीब सनॉफ राम प्रकास अब मुझफर नगर में पीड़ी परिवार को न्याएं रही मिलने पर पीड़ी ने सस्पी ऑफिस में धना पर बैट गया है और वहें पीड़ी परिवार ने गाउं से पलाइन करने की चेताब नी दिया बता दे के साथ दिन पहले हुए जगड़े में पीड़ी परिवार को इंसाफ नहीं मिला है वहीं पीड़ी परिवार ने तीन बार हामले होने का आरोब लगाया परिशनों ने पुलिस पर कारवाई नहीं करने का आरोब भी लगाया है का क्रोली थाना शेत्र के जड़वड गाउं की ये प पीडित परिवार धन्य फिर भी बैटा है और पलायन करने की भी बात कही ज़ारी पूरा मामला क्या कुछ है कुल्दीप कुल्दीप ये मुझफर नगर में जो पीडित परिवार धन्य पर बैटा है क्या मामला है किस वजह से ये पूरा परिवार धन्य पर बैटा है पलायन करने की भी बात कही जारी है क्या कि कुछ पूरा मामला है कुल्दीब और फिलाल बुलेटिन में इतना ही खबरों का सलसला आगे भी जारी रहेगा देखते रहे है टिवी टॉन्टे सेवन नियूज